तो ये है मोटो का ब्रांड न्यू फोन। इस फोन का नाम है मोटो का एज 40। इसे आप तीस हज़ार रुपये में फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हो। बट क्या आपको खरीदना चाहिए, वही जानते हैं इस वीडियो में। मेरा नाम है प्रभ विर्क, पहली बार इस चैनल पे हो प्लीज़ सब्सक्राइब करना अगर वीडियो अच्छी लगती है। पहले इस फोन को आप अनबॉक्स करते हो, phone, cover, charger, type C cable सब कुछ यहाँ पे मिलता है, कुछ भी आपको अलग से नहीं खरीदना है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। इवन बॉक्स के बारे में मैं थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ। पूरा बॉक्स एक रिसाइकल मटेरियल से बना हुआ है। इसमें जो फोन आता है वो भी एक थिन पेपर कवर में मिलता है। इवन चार्जर पे भी कोई पन्नी नहीं है, वहाँ पे भी आपको एक थिन पेपर कवर मिलता है। एंड आई थिंक ये है राइट अप्रोच। बॉक्स में से कुछ निकाल देना फिर कहना कि हम इन्वायरमेंट के लिए काम कर रहे हैं, ये एक गलत बात है। यहाँ पे इन लोगों ने सब कुछ दिया है और बॉक्स के ऊपर काम किया है, जो कि एक इको फ्रेंडली पैकेजिंग है। आई थिंक सारे ब्रांड्स को ये करना चाहिए। पूरा एक प्रीमियम फिनिश लेके आता है पीछे से। ये मेरे पास ब्लू कलर है और ये जो कलर है एक मैट फिनिश लेके आता है, तो आपको साफ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वैसे यहाँ पे आपको दो और कलर मिलते हैं जो एक लेदर फिनिश लेके आते हैं, इससे वो प्रीमियम और फील होंगे, बट अभी मैं आपको यही दिखा सकता हूँ। वैसे ही फोन डिजाइन में काफी पतला भी है। एग्जैक्ट बताऊँ तो 7.58 मिलीमीटर की थिकनेस है। इवन वेट चेक करोगे तो 170 ग्राम से नीचे रहता है। तो फोन को सिंगल हाथ से यूज करने में काफी आपको मजा आएगा। वैसे साइड से जो मैंने आपको दिखाया था वो पूरा एक मेटल फ्रेम है, प्रीमियम फील होता है हाथ में। इवन I P sixty eight की रेटिंग है, तो डेढ़ मीटर तक आप पानी में डाल दोगे वो भी तीस मिनट तक, तो भी इस फोन को कुछ नहीं होगा एंड आसानी से उसके बाद आप यूज कर सकते हो। तो यस, महंगा दिखता ही है, साथ में महंगी बिल्ड भी लेके आता है। इवन सामने से देखोगे तो ये एक कर्व डिस्प्ले, इसके बेजल्स चेक करोगे, इन लोगों ने काफी अच्छा काम किया है। और ये एक पंच होल वाली डिस्प्ले है जिसका साइज बहुत अच्छा है, 6.55 इंच। तो फोन पहले हल्का था, फिर डिस्प्ले ऐसी है जो सिंगल हाथ से यूज करने में मजा आता है। वैसे इस पर आप कंटेंट देखते हो तो कलर आउटपुट काफी अच्छा है और डिटेल्स भी आपको काफी अच्छी मिलती है, क्योंकि यूट्यूब के अंदर ये ट्वेंटी वन सिक्सटी पी पे एक साथ एच डी आर के साथ वीडियो चला सकता है और काफी स्मूथली हैंडल करता है। इवन डिस्प्ले वैसे भी यूज करने में काफी स्मूथ है। सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का, वन फोर्टी फोर हर्ट्ज तक रिफ्रेश रेट पहुंच जाता है। और ऐसा नहीं कि सिर्फ सिस्टम यूआई में काम करेगा, कोई भी ऐप आप ओपन करते हो वहां पे वन फोर्टी फोर हर्ट्ज अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज्ड है। आउटडोर में लेके जाते हो बारह सौ निट्स की ब्राइटनेस है, डायरेक्ट सनलाइट में भी इसे यूज कर सकते हो। और एक लास्ट चीज, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है जो कि हर बार और काफी फास्ट काम कर रहा है। तो डिस्प्ले भी एकदम महंगी वाली यहाँ पे यूज की है। इवन Sound Quality के अंदर भी यहाँ पे दो स्पीकर आपको मिलते हैं, एक तो बॉटम में है, एक आपको टॉप पे मिलता है। बॉटम वाला थोड़ा ज्यादा लाउड है, लेकिन यहाँ पे डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट है, तो डिटेल्स काफी अच्छे प्रोड्यूस कर रहे हैं एंड काफी लाउड यहाँ पे आपको स्पीकर्स मिलते हैं। तो Sound Quality भी आई थिंक आपको पसंद आएगी। अब सॉफ्टवेयर का आई थिंक सबको पता है मोटो का सॉफ्टवेयर कैसे होता है। पहले तो एकदम लेटेस्ट है जो कि एंड्रॉइड थर्टीन पे चल रहा है। यहाँ पे आपको दो मेजर अपडेट मिलेंगे, एंड्रॉइड फिफ्टीन तक ये फोन पहुंचेगा। और क्योंकि मोटो का सॉफ्टवेयर स्टॉक एंड्रॉइड लेके आता है तो एकदम क्लीन है, कोई आपको एड्स नहीं मिलती, कोई उल्टे सीधे ऐप्स नहीं मिलते। और स्टॉक एंड्रॉइड होने की वजह से आपको कोई बग्स वगैरह मेजर नहीं मिलेंगे। इवन एनिमेशंस वगैरह भी काफी स्टेबल है। बट इस बार इन लोगों ने कुछ अच्छे फीचर भी ऐड किए हैं। पहले तो वो जो यूनिवर्सल थीमिंग है वो यहाँ पे आपको मिलते हैं, सारे ऐप जो है वो एक ही रंग के हो जाते हैं, काफी अच्छा लगता है। इवन यहाँ पे एज लाइटिंग है, जैसे फोन उल्टा रखा हुआ क्योंकि यहाँ पे कर्व डिस्प्ले है, और जब भी कोई कॉल वगैरह या नोटिफिकेशन आएगा तो इसके एजेस जो है एक पर्टिकुलर कलर प्रोड्यूस कर सकते हैं, आप वो कलर सेलेक्ट कर सकते हो। तो ये भी काफी हैंडी फीचर है। एंड तीसरा जो फीचर ऐड हुआ है वो मेरा फेवरेट है, सिक्योर फोल्डर।
इसमें ऐसा है कि आप कोई भी ऐप ऐड कर सकते हो और वो अलग ही अकाउंट पे चलेगा। मतलब एक बाहर व्हाट्सएप है जो अलग नंबर पे चल रहा है, जो इसमें ऐड किया है वो अलग नंबर पे आप व्हाट्सएप चला सकते हो। तो यहाँ पे ड्यूल ऐप्स का सपोर्ट मिल गया है। इवन जैसे इसमें आप कैमरा ऐप ऐड कर दोगे और उससे जो भी फोटो खींचोगे, इसके अंदर जो फाइल मैनेजर है वो उसके अंदर ही फोटो दिखेगी, इसके अलावा कहीं नहीं। तो ये जो सिक्योर फोल्डर है ये काफी एक हैंडी फीचर है। तो सॉफ्टवेयर क्लीन है, उसके साथ कुछ अच्छे फीचर्स भी यहाँ पे आपको मिलते हैं। अब परफॉर्मेंस के लिए यहाँ पे एक नया प्रोसेसर यूज किया है, मीडियाटेक का eighty twenty, eight G B RAM आपको मिलती है, F B D R four X वाली, और U F S three point one की स्टोरेज है। पहले आप स्कोर्स देख लो एंड स्कोर्स काफी अच्छे ही प्रोड्यूस कर रहा है और स्टोरेज स्पीड्स भी देखो वो भी एक जीबी के क्लोज पहुंच जाती हैं। एंड जितना मैंने अभी तक इसे यूज किया, आठ जीबी रैम आपको बेस वेरिएंट में मिलेगी। रैम मैनेजमेंट काफी अच्छी है, सारे जो छोटे ऐप्स हैं वो रैम में रहते हैं, छोटे ही नहीं इवन बड़े ऐप भी, जैसे बड़े गेम्स भी हैं वो भी रैम में रहते हैं एंड वहीं से आप कंटिन्यू कर सकते हो। इवन आप बैकग्राउंड से ऐप क्लोज कर दोगे और पहली बार ओपन करोगे, क्योंकि स्टोरेज स्पीड्स इतनी अच्छी है कि आपको ऐप ओपनिंग भी काफी कमाल की मिलती है। तो नॉर्मल काम करोगे बिल्कुल ये फोन नहीं अटकेगा। इवन गेमिंग भी इस पर आप कर सकते हो। जैसे यहाँ पे सीओडी के अंदर very high plus max FPS पे आप खेल सकते हो, बिल्कुल भी आपको यहाँ पे फ्रेम ड्रॉप नहीं मिलता। इवन अगर आप जायरो प्लेयर हो तो यहाँ पे जायरो सेंसर दिया है, वो भी अच्छे से काम कर रहा है। सेंसर्स के अंदर वैसे यहाँ पे सारे सेंसर दिए गए हैं, कोई कटौती नहीं की है। तो हाँ, इस पे आप हैवी गेमिंग भी कर सकते हो। देखो गेमिंग करनी है और ज्यादा हैवी तो हाँ डेफिनेटली बहुत पावरफुल प्रोसेसर मिलते हैं, बट ऐसी परफॉर्मेंस दे रहा है कि फोन बिल्कुल नहीं अटक रहा है। लेकिन एक चीज मैंने नोटिस की, फोन गर्म तो जरूर हो जाता है, लेकिन मैंने जब थ्रॉटलिंग टेस्ट रन किया तो इसका ग्राफ एक भी बार रेड में नहीं गया। वैसे अभी तक ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो प्लीज लाइक एंड शेयर कर देना, इससे चैनल जल्दी ग्रो हो जाएगा और ये वीडियो भी चल जाएगी। अब कैमरा एक इंपॉर्टेंट चीज है, उसकी बात करते हैं। तो पीछे आपको एक 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर मिलता है, 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रावाइड, जिसे आप मैक्रो की तरह भी यूज कर सकते हो। तो कोई भी यूजलेस सेंसर नहीं है एंड ये मुझे काफी अच्छा लगा। वैसे 50 मेगापिक्सल वाला आप दिन में यूज करते हो, यहाँ पे आपको जूम करने पे पहले तो डिटेल्स मिलती हैं, कलर्स और स्किन टोन्स उतने एक्यूरेट नहीं लेकिन दिखने में काफी अच्छे लगते हैं। एचडीआर भी यहाँ पे काफी अच्छा काम कर रहा है, लाइट कंट्रोल आप देखोगे बहुत ही अच्छी यहाँ पे मिलती है। रात के अंदर भी ब्राइट इमेजेस आ रही हैं, जूम करने पे आपको डिटेल्स मिलती है, कलर्स यहाँ पे भी आपको काफ़ी अच्छे मिलते हैं। वैसे इससे आप वीडियो बनाते हो तो फोर के थर्टी एफ पी एस में वीडियो बन सकती है। इवन यहाँ पे वैसे तो ओ I S का सपोर्ट है, लेकिन यहाँ पे एक यूनिक फीचर इन लोगों ने दिया है जो है होराइजन लॉक। मतलब क्या है कि वीडियो एक डायरेक्शन में लॉक हो जाएगी, फोन को उल्टा ही क्यों ना कर दो, वीडियो एक ही जगह एक ही डायरेक्शन में लॉक हो जाएगी। तो ये काफी एक हैंडी फीचर है। वैसे तेरह मेगापिक्सल का जो अल्ट्रावाइड है उसमें यार डिटेल्स मिल जाती है दिन के अंदर। इवन यहाँ पे भी कलर्स और लाइट कंट्रोल काफी अच्छे हैं। वैसे सामने आपको एक थर्टी टू मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है जिसे आप दिन में यूज करते हो तो यहाँ पे डिटेल्स तो आपको अच्छी मिलती है, कलर्स भी ठीक है। वैसे इससे आप वीडियो बनाते हो तो यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग पार्ट है, फोर के थर्टी एफ पी एस में वीडियो बन जाती है, स्टेबल नहीं है लेकिन वहाँ पे क्वालिटी आपको अच्छी मिलती है। तो वैसे तो अभी कैमरा और ज़्यादा टेस्ट करना है, लेकिन अभी तक जितना टेस्ट किया है मेन कैमरा अच्छा काम कर रहा है। तेरह मेगापिक्सल वाला अल्ट्रावाइड दिन में आप यूज कर सकते हो, थर्टी टू मेगापिक्सल वाला सेल्फी कैमरा भी आप दिन में यूज कर सकते हो। सारी फोटोज मैंने गूगल ड्राइव में सेव कर दी, आप खुद जाके भी देखोगे कैमरा आपको आई थिंक पसंद आ जाएगा। अब नेटवर्क के अंदर भी अच्छा काम किया है इन लोगों ने, वाईफाई सिक्स का सपोर्ट है, फोर जी के अंदर फोर जी प्लस एकदम कांस्टेंट काम कर रहा है। एन एफ सी का यहाँ पे आपको सपोर्ट मिलता है। फाइव जी के अंदर यहाँ पे चौदह बैंड है एंड सारे इंपॉर्टेंट बैंड्स मिलते हैं। फाइव जी इसमें मस्त चल रहा है। वैसे यहाँ पे आपको दो माइक भी मिलते हैं, टॉप पे भी है एक बॉटम में भी है, उसकी वजह से कॉल क्वालिटी काफी अच्छी मिलती है। इवन प्रॉक्सिमिटी सेंसर भी डेडिकेटेड है, तो हर बार अपने कान पे लगाओगे फोन को तो हर बार अच्छी तरीके से बंद होता है। वैसे यहाँ पे सिम स्लॉट थोड़ा सा इंटरेस्टिंग दिया है। वैसे तो आप यहाँ पे दो सिम यूज कर सकते हो, लेकिन एक सिम आपको फिजिकल मिलता है और एक सिम आप ई सिम की तरह यूज कर सकते हो, तो इस चीज का ध्यान रखना। वैसे बैटरी थोड़ी सी टेस्ट करनी रह गई है, लेकिन यहाँ पे आपको चार हज़ार चार सौ एम एच की बैटरी मिलती है। बॉक्स के अंदर आपको एक सिक्सटी एट वॉट का चार्जर मिलता है। वैसे एक और इंटरेस्टिंग चीज, ये Wireless Charging भी सपोर्ट करता है जो कि पंद्रह वॉट की है। तो वैसे तो अब इस फोन में मैं मेन सिम डालने जा रहा हूँ and as a main phone इस फोन को एक हफ्ते यूज करूंगा, उसके बाद कंप्लीट Review भी आएगा और कॉम्पिटिशन के साथ थोड़ा सा कंपेयर वगैरह भी करते हैं कि उनके साथ ही कैसा काम कर रहा है। होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। मैं ऐसी वीडियोस बनाता हूँ स्ट्रेट टू द पॉइंट, इधर उधर की बात नहीं, तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे करना, लाइक एंड शेयर कर देना अपने दोस्तों यारों के साथ ताकि ये चैनल जल्दी ग्रो हो जाए। कोई सवाल रह गया तो कमेंट सेक्शन में पूछना। मिलते हैं आप लोग से अगली वीडियो में। Thanks for watching and love for all.